Audio Jungle. Audio Jungle.
Barshi Takli स्वच्छता ठेकेदार की मनमानी के चलते नागरिकों सहित मजदूरों का स्वास्थ्य खतरे में दिखाई दे रहा है। स्वच्छता ठेकेदार मजदूरों का आर्थिक व मानसिक शोषण कर रहे हैं, जिसकी वजह से दो वक्त की रोटी के जुगाड़ में मजदूरों से ठेकेदार फायदा उठाते हुए नजर आ रहे हैं। बार्शी टाकली शहर में गंदगी से नागरिकों का बुरा हाल है। स्वच्छता पर हर महीने 12 से 15 लाख रुपए खर्च होते हैं, लेकिन ना तो शहर स्वच्छ हो रहा है, ना ही शहर के मजदूर दिखाई देते हैं। चंद मजदूर काम करते भी हैं तो उन्हें भी मजदूरी से कम मजदूरी दी जाती है। मजदूरों से दो सौ रुपये में आठ घंटे काम लिया जाता है, जो कि एक प्रकार का मजदूरों का खुला शोषण है। फिर ये महीने के ठेकेदार जो लाखों रुपयों का बिल निकालते हैं, वो जाता कहाँ है? इसका मतलब साफ है कि पानी कहीं तो भी मुड़ रहा है, जिसके दलदल में बार्शी टाकली के नागरिक धंसते जा रहे हैं। कोरोना के चलते पूरी दुनिया परेशान है। अपनी स्वास्थ्य को उत्तम बनाए रखने के लिए हर कोई फिक्र में है, लेकिन बार्शी टाकली के स्वच्छता मजदूर दो वक्त की रोटी के जुगाड़ में अपनी स्वास्थ्य से खिलवाड़ कर रहे हैं। ठेकेदार द्वारा ना ही मजदूरों को सफाई के लिए हाथों में पंजे दिए जा रहे हैं, ना ही सैनिटाइजर, मास्क, कोई भी सामग्री इन मजदूरों को उपलब्ध नहीं करवाई जाती है। मजदूर नालियों की घान खुद अपने हाथों से साफ करते हैं। ऐसी स्थिति में सांप बिच्छू का डर बेचारे मजदूरों को होता है। ऐसी स्थिति स्वच्छता मजदूर की बनी हुई है, लेकिन नगर पंचायत प्रशासन स्वच्छता ठेकेदार पर मेहरबान दिखाई दे रही है। इस बात पर अकोला के पालक मंत्री व जिलाधिकारी द्वारा ध्यान देने की मांग बार्शी टाकली के नागरिकों द्वारा की जा रही है। अकोला 24 न्यूज़ के लिए बार्शी टाकली से कैमरामैन वकार खान के साथ इरफान अहमद शेख की रिपोर्ट।